यह फ्रेंस वुलकम चो एंटी के नेट एक्जाम में रहा है चानल में खास थे पन्जाब देस्टू ले लिबना यह एंटी एक्जाम टी तियारी कारे है नहीं ते आपने एक्जाम टी तियारी कार सकते हैं इत इतानो डिफ्रेंट आइटी इंफोर्मिशन आए जो ताड़ एक्षाम वास्ते जुरूरी है प्रवाइड करवारी हैं तो तुसे मेरे चैनल नो सब्सक्राइब कर लो नाल देना बला इकन जुरू दुबाले हो तहां जो तानो नो नोटिफिकेशन मिल दी रहें नाल देना तुसी लाइक जुरू करो वीडियो शेयर जुरू करो और कमें दी आईडे दा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स ते भेचे रहें तो एटीवां तो असी स्टार्ट करने ने आपसे अपने एमसे क्यू जड़े है लिने फर्स्ट है गवा लम्मिया बिर्तान तक कभी तामा दे कभी आदा सही वर्ग असी दसनाय केड़ा है गवा हरपजन सिंग जस्वंत जफर पाल कोर्त नवतीच पार्ती है हरपजन सिंग मोहन जीत इकबाल रामू वालिया अजाइब कमल है शिफ कुमाज स्वंत दीद है वनीत है सुख विंदर अमरित है जाफिर पर मिंद जीत है जमीर रुटे ते सुझीत कलसी ते अमरीश है इससे विच जड़ राइट अंसर है ओए अप्शन नमबर सेकिंड हरपजन सिंग मोहन जीत इकबाल रामू वालिया ते अजाइब कमल उस्तो बाद है नवा नसल वाद दीज मसल लाएके लिखिया गईया जिनिया कहाणिया केडिया केडिया है गयने ए दसना सी इस विच खुष फैमी फिट्या दुद काला लगू बद अखल खटी लसीधा ग्लास दीसरी आख बद रंग गुरे कुटे वाला वक्ता मारे दो किनारे उस तरह वापसी ए है गया इन दे विच वापसी दुसना है इन दे विच फिर्स वापसी फैमी ए गशिफ चरन गिल दी है गिया उस तो बाद गवापसी लसीधा ग्लास दीसरी आख जोगी जमेर उट दे रिए गिया जड़ी है गिया उस दे विच आएं दी है नसल वाद नुल लाएके उस तो बाद गवापसी जड़ी है गवापसी जड़ी है गवापसी जड़ी है गिया जड़ी है गिया निसल वाद नुल लाएके है गिया इस दे विच वी जड़ी है तो यहाइख चाह्मी साहथ चिंतन छी लिहाझाश परोड़ी हीよ पच्छम कालवन दे लिहाज दे नाल ही नहीं, तुझ अगर देख जाए तो अगर देखे जाए तो इन इन प्रामपरा दे रूप दे वीच भी विक्सित होया, वह देखे जाए तो अगर राइट अंसर रहा नहीं, एसे वेच यह अंसर अगर देखिए तो सही है क्योंकि अगर उथे वराइटी मिली है पच्छम में अभी चता ही असी उत्तो कुछ शिखे आई उननी जा कारण की हैगा क्योंकि पच्छमी मुलकां दे विकास शक्ती शाली उबाराने उनना दे विद्वाना नो ग्यान दे सिर्जन दे पर जलनने विशीश मोग के परधान की ते ने जदो पच्छन दे साहईड विकास होया सी उस तो लावा बहुत सरी वते विचारतन आम आएगा सी वाद आया सी जिस्दे कार उनने साहिध परफुले तो उनना नो बहुत कुछ सिखन नो मिल आ सी सो जिसका केकी है गया उनना दे जड़े साहिद विछ वान सुन गया जो भी कहलो बहुत सारी चीज़ायां हुजी है देखनों मिल दिया ने चाहे देखते भी है जो नहीं है गया थीटर्स अगर देख लो ओते कल्चर बहुत ज़ादा प्रफूली जाए गवाँ सो ए जड़ा कारा लें पश्मी साहत किते हास्तानों माडल दे तोर ते अपनोना बहुत लाब दाएक नहीं होगेगा क्योंकि उनना द्वारा इस अलोकिक पार्थी तातन ने बाया नहीं जा सकेगा तो एक किस्ते द्वारा कथन है कवा एक कथन है कवा अतर सिंग दे द्वारा है गवा उनने दसेवा कि जेकर पार्थी जडिया पशामा उनना दे साहत इतिहास काना लें पश्मी साहत इतिहासक मोडलान अगर वो पना लेंदे ने दैन उनना नो की होगा कि इनना ज्यादा लाब नहीं होगा क्योंकि उनना द्वारा की है गवा कि जड़े पार्थी ते साइड जो भी रच्या जा रहा है गवा उसनु ओ उन्ना दे द्वारा नहीं निबा सकते सो इस दे द्वारा गसी ए अतर सिंग्दे द्वारा है गसी उस्तो बाद नेक्स सड़ को एंदेवा सब्ब्या चार दे मुख लच्छन की रहा गया संचितों दी प्रकिती जीव विक्यानक व नेक्स है गवा बाशा आखे वजी नू एक अजब जनानी ओह आवे साड़े सामने हर रोज मुदामी ओह दा सिर खुला दांत दरास तेस्या पेशानी ओह आदमिया दी रतमिज मंगे में जमानी एप पंक्तियां जड़ियां है गिमा किस वार दे विच्छों है गयाने एप जम्मु कश्मीर दे पंजाबी कहानी कार जड़े खेड़े है गया हर पर जन सिंग सागर है वल जीत रहना है रश्पिंदर रशिम है सुरिंदर नीर है विश्व जोती तीर दीपती बभुटा है कालिद हुसेन पर पिंदर सिंग सूधन है तो एथे जड़ा राइट अंसर आप्शन नम्पर थर्ड जिससे वे चृबफ फर्स्ट आते फूर्त दुवें आंडकों कहरा है파ा ये पाशाघत हुनिवोस संद्रमद३र्ट कि नहीं विरार और होने है तौनी पाशा गट universal अगिया पूरी उनिवर्सल आइंदा उनिवर्स चीज़े वेच चाहिए लगा शारी आरें पर हुए और राइट शंट सेकिन्ड केड़ी बिरतांत शास्तरदी परमुख परवित्ती नहीं हैं है अगर तुसी देखो बिर्तान शास्तर की जिस्दे वेच कथा ते जादा जोर जिता जन्दा कथा ब्यान ते जादा जोर जिता जन्दा वा जिस्दे वेच अगर देखो ता एते ये दिश्या है वा वस्तु मुखी बिर्तान शास्तर प्रविति नहीं है गी उनने क्या वा इते हास मुखी बिर्ता अगर तुसी बिर्तान शास्तर वाला टॉपिक पड़ो ता उत्ते वेच जड़ा ऑप्शन नमबर सेकींड ते ऑप्शन नमबर जड़ा फोर्थ है गवा ए जड़ा नहीं आंदे हागे बाकी वस्तु मुखी ते रोमांस जड़े हागया ओ दोनने आंदे है सो ऑप्शन नमब दी कामना दे चैनल सबंदी तो नहीं है गवा होनेज़्ष ले वेच ह事情 द सनाय किले कले सन शांकन है तूनी दर आग ठीक है जड़ी है गवा बलबंतगार गी दे द्वारा है गवा उस तो बाद हैंवा गठनमेथाल गया भी बलबंतगार गवा ड़े बाद कली पहीं मच् सच पर ले होए ते इनना दे विच होन जड़ी औरत दे कामना दे नासबंदित नहीं है ओ दसना है असी जिसे विच ऑप्शन नमबर सेकींड ते ऑप्शन नमबर अगर फोर देखिए ता होने देखो अगर गगन में थाल तुसी इस थो ही थोड़ा या अंदाजा ला सकते हो ते होने इस दे विच भी अगर देखो ता जिन सच पर ले होए यह जड़ा है गवा उनना दे नासबंदित नहीं हो साथे सो अप्शन नमबर सेड़ को सेकींड ट फोर्थ राइट अंसर है जड़ा कि फर्स ते आ रहा है गए थोड़ी जी ट्रिक की उसकर अगर हो थोड़ काया दमाग लगाओ दे अंसला पजेगा हून पैराग्राफिक अबा कि वास्तविक दे कालपनिक दे सबंद नू वस्तू दे रूप दी दवैंत राही समझों दा जतन लम्मे अर्शतों हों दा है इसे दवैंत दे अदार दे साड़े इतिहास वादी अलोचक साहित नू इ चिंतन वीच इक तुरुटी ता एह है कि ओहो काव माध्यम पाशानू दूजे कला माध्यम मिट्टी पत्थर रंग आदी वांग रूप हीन कच्ची समगरी मन्दे हन हाला कि पाशा आप रूप विदान वीच बज्जी होंद है पाशा निरोल निर्पाख माध्यम नहीं का इयक वख्रिश सिर्जना है जिसनों पशान्यर वास्त्विक मुहांद्रेदा काम मत देंदा है पार जिसनु समझे उस बारे रूडियाँ दे अदार दे ही जा सकता है साहित रूडियां दी बिलखंता दादार एह है कि साहित कथन दा अनुकरन करदा है मूल करता एह है कि एह सांच दे बावजुद वी साहित संसार वस्तु संसार तो वकरा है कविता विच कवी वक्ता वी किसे सुरोता किसे समय स्थान विच संबोधन करदा परतीतों होंदा है पर कविता कवी तो बगैर वी बोल दी है वास्तवी कथन वक्ता दी गैर हाजरी विच उचारया नहीं जा सकता इको कविता अनेक स्रोतियानों ही साहित कथन हो के साहित बंदा है वास्तविक कथन वक्ता दी गैरहाज़ी विच उचा रहा जा सकता है जाद की साहित कथन नहीं साहित कथन वास्तविक कथन दा प्रती बिंब ही हुंदा है सो इत्थे जड़ा राइट अंसर है सड़को हो है option number जड़ा first की वास्तविक कत्थन जड़ा है गवा वक्ता दी कैर हाज जीद वेच संबव नहीं होंदा जादे की साहितक उचा यानि की कविता अनेक स्रोते नों कई समय स्थाना ते संबोधन हो सकती है साहितक रूडियां दी विलखनता दा हो नने अदा आरते की मन्या है गवा कि ए साहित कत्थन दा दोहरा हो है साहित रूडियां साहित ली हमेशा ज़रूरी हन साहित रूडियां हर समाज विच्चो इकको तरा दिया होंदिया हन जा एहे साहित कथन दा अनुकरन कर दिया है वस्तु अते रूप दी द्वैत राही वास्त्विक्ते कालपनिक देश बंदा दा निन्ना क्यों नहीं किता जा सकदा एह जादा तर पैरेद विच्चों ही आया जस जाथे मैं राइट अंसर दसांगी क्योंकि उत्थो पाड़के ही राइट अंसर ब्लकु निकलन देया इननु जादा दिमाग लगों दिया थे लोननी है गी जड़ा पैरेद नु सोच समझ के पड़ेगा ते उसनु ए अंसर अपने आप लब बे जाने के ठीक है इस दे विच की काव कि वस्तु ते रूप दी दवयात राही वास्तु ते कालपनिक दे सबंदा दा निनना क्यों नहीं किता जा सकदा कि साहित कारी वास्तु नु कलपनिक बनों दा यतन है क्योंकि साहित कारी वास्तु नु किसे होर माद्यम राही कालपनिक बनों दा यतन नहीं है साहित कारी निरोज समाई दा परतो है ते साहित दी रूप दे वस्तु हमेशा निखणवे रहे हैं सो एठी चरा राइट अंसर है ओर आप्शन नमबर सेकिन क्योंकि साहित कारी वास्तु नु किसे होर माद्यम राही कालपनिक बनों दा यतन नहीं है इतहास वादी अलोज का विच की तरूटी है क्यों हो साहित नु विज्ञान समय दे हन राइनीती मंदे हन इतहास दा बिम मंदे हन जा दस्तावेज मंदे हन एथे असी सेकिंट दता ही एथे होना आएगा साड़को अप्शा नमबर थर्ड की ओह साहित नू इतिहास दा ब्यम्ब मन्दे हन उन्ना विच की है गवा एत रुटी है अप्शा नमबर थर्ड राइटन से उस्तो बाद आएंदा साड़को कि दूजे कला माद्यम नालो पाशा कीवे वक्री है कि पाशा आप रूप विदान विच बननी होन दे है पाशा बोलन ते सुननन दे काम ओन दी है पाशा खुद बोल दी है या पाशा कला दा माद्यम है तो एत्थे जड़ा है कि पाशा आप रूप विदान विच बननी होन एसलिए दूज्जे जड़े माद्यम हों देया उन्ना दे नालो ए वक्री मननी जानदी आप्शन नंबर पर्स राइट अंसर पार्ती पशामा दी जादा तर वर्तों किस मकसद लई हों दी है गैर बोदी कालपनी लिखता है अब देशी पाशामा तो ग्यानो दार अलेन लई ग्यान वान विश्या नो प्रगड करन लई करतारी साहित दी बोदिकता नो प्रक्टों लई या स्थानक पशामा नो दूजी जड़ी है गिया उन्हाना जोडन लई इस लई किया पार्ती पाशामा दी ज़्यादा वर्तों हुंदी है पार्ती पाशामा दे योजना बद अव मूलक दा प्रतिफाल की है गावा कि आतम वी योगण दे अपने आप तो टुटन दी चेतना दा उपजना आतम त्रप्ती दी मिथ्या दा विक्सित होना पार्ती पाशामा दी विकास रेखा दी निशान दे ही या पार्ती पाशामा दी बहुत पक्खी तरक्की आतम वी योगण दे अपने आप तो टुटन दी चेतना दा उपजना राइट अंसर है पार्ती पाशामा संचार दे गोण महतता वानियां क्यूं बढ़ के रह गईयां बोदिक्ता दी काट कारण पाशा विज्याने के तोर दे पछड़े कारण अंग्रेजी पाशा दे गल्बे कारण कि अंग्रेजी पाशा जादा वद रही हैं कि पार्ती पशामा दे आपसी टकरा खारण इसका किली कि पार्ती पशामा संचार दे गोण महत्ता वालियां ही बन के रह गई आने उस्तो बाद है कसड को नेक्स्ट कि पार्ती पशामा दे करतारी साहित विच बोधिक निसलता ते पावोक स्थिलता क्यूं है ग्रेजी पाशा तो धूरी कारन विश्या दी सीमत चोन कारन ग्यान वर्तक लिखता लें ग्रेजी दी प्रबता नो सभिकार कार लेना ये स्थानक पशामा दे करतारी साहित विच बोधिक निसलता क्यूं है गिया कि ज्यान वर्तक लिखता लें आंग्रेजी दी प्रबता नू सभिकार कार लेना ज्यादा तर इंग्रेजी दूँ अचकल मन देने उसनों ही ज्यादा जोर दिता हैं अगर कॉल्ज जे स्कूल देवेच देखो ता इंग्लीश ज्यादा प्राफर किता हैं अगर अगर आण देया तो वह लेख देने कोई-कोई हो जड़ा की अपनी लांगवेच देवेच क्योंकि ज्यादा अंग्रेजी दा प्रभाव है और अपनी लांगवेच देशा नूवी उस्या में चुकना ही पेंदा है पार्दी पशामा दी साहत की तेहासकारी बोधी पको अन गोली क्यों रही है पश्मी सिख्या दी बोधिक्ता दा त्याग पच्छन दी प्रभुता दी प्रभुता थे उस्या थे संग बे संकोच सविकार न उनने कि पार्दी पशामा दी साहत तक जड़ी तिहासकारी बोधी पको अन गोली क्यों है गिया कि कि असी जादातर बच्छम नो ही प्राफर कीता है उन्हों उस्या दिता है उसनों जाद सविकार कीता है इसका कि एसी जड़े 91 to 100 जड़े हा गया है एंसी जड़े अंसर आतानों पैरे दे विच्छों ही मिल जाने है इसका कि जादातर में समझाएने है क्योंकि एजी आ ओथो ही पढ़के एंसर निकल दे पढ़िए इसका कि में कैसी कि जड़े जादातर माइंड लगा के उस पैरे नों उन्हों अंसर आपने आप लाप जाने ने सो अंसर की साथी पूरी डिसकस हो चुक्या ने आई होप तानों अच्छी तरह समझ आ चुके होंगे सो एसी आचते जड़ा टॉपिक बाकि हुन नेक्सर सी वार्तक वाले टॉपिक थे शुरुआत कीती हो या ओ कर दे रावांग बाकि दूसरी वीडियो देखो थेंक्यू